बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम ये टेस्टी सी sweet recipe बनाएंगे और इस mithai को हम बिना चीनी के बनाएंगे। खाने में बहुत मज़ेदार बनती है और इस mithai को हम घर में रखे इंग्रेडिएंट से बनाएंगे। इस mithai को बनाने के लिए मैंने दो कप बेसन लिए, ये मैंने छान के ले लिया। एक कप के करीब शक्कर लिए। इस mithai को हम शक्कर से बनाएंगे और तकरीबन पाँच से छः टेबल स्पून घी ले लिए। सबसे पहले इस mithai की चाशनी बनाकर तैयार कर लेंगे। पैन में मैंने आधे कप से ज़्यादा पानी डाला है। पानी डालने के बाद ये शक्कर डाल देंगे। एक कप मैंने शक्कर ली है। अगर आप चीनी से बना रहे हैं तो इसमें आधा कप पानी डलेगा। एक कप में मैंने शक्कर ली है। शक्कर खुलने में थोड़ा टाइम लेती है, इसलिए मैंने आधे कप से थोड़ा ज़्यादा पानी लिए। साथ ही इसके हम तीन सब्ज़ इलायची डाल देंगे। इलायची को हम चाशनी के साथ पकाएंगे, लेकिन बाद में इसको हम निकाल देंगे। मैंने जो शक्कर ली है लाइट कलर की है। अगर आपकी शक्कर डार्क कलर की है तो साथ आप उसके दो से तीन टेबलस्पून चीनी डाल लीजिएगा और शक्कर थोड़ी कम कर लीजिएगा। उससे कलर भी अच्छा आएगा और mithai में टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो इस चाशनी में बबल से बनना शुरू हो गए हैं। इसको मज़ीद हम दो से तीन मिनट और पका लेंगे। चाशनी को दो से तीन तार वाली नहीं बनाना, बस इसको इतना पकाना है कि ये चिपचिपी सी हो जाए। इधर मैंने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हम ये बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद एक बार चम्मच घुमा लेंगे ताकि ये नीचे ना लगे। साथ ही इसके हम ये घी डाल देंगे। घी के साथ इसको हम चार से पाँच मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। इसको हमने इतना रोस्ट करना है कि इसमें गुठलियाँ सी बनना शुरू हो जाएं। तब तक के लिए इसको हमने रोस्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इसमें गुठलियाँ सी बनना शुरू हो गई हैं। अब इसको हम चार से पाँच मिनट और पकाएंगे। इन गुठलियों को हमने ख़त्म करना है। अब इसमें हम दो से तीन टेबलस्पून घी और डाल देंगे। घी डालने के बाद अब इसको हम और रोस्ट कर लेंगे। घी एक ही बार में आप सारा ना डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा। अगर आपको कम लगे तो आप बाद में डाल लीजिएगा, पहले आप थोड़ा कम ही डालिएगा।
आप देख सकते हैं इसमें जो गुठलियाँ थी वो ख़त्म होने लगी हैं और ये काफ़ी नरम हो गया है। इसको हम एक से डेढ़ मिनट और पका लेंगे। तो ये हमारा बेसन बनकर तैयार है। अब इसमें हम तैयार की चाशनी डाल देंगे। चाशनी को मैंने इस कप में निकाल लिया था और इसको हम एक ही बार में नहीं डालेंगे, आधी डालेंगे और इसमें हम चम्मच घुमा लेंगे। उसके बाद हम बाकी की चाशनी डाल देंगे और चाशनी डालने के बाद इसको हम लगातार तीन से चार मिनट और पका लेंगे। मैंने इस mithai को दानेदार सा करके बनाना था। अगर आप इसको प्लेन बनाना चाहते हैं तो आप चाशनी एक ही बार में डालिएगा और फ्लेम बंद करके डालिएगा। ये जो mithai बनती है ना, ये दानेदार सी बनती है, इसलिए मैंने फ्लेम को ऑन रखा है और फ्लेम ऑन करके हम ये चाशनी डालेंगे ताकि ये दानेदार सी हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा सा कलर आया है और ये कितनी दानेदार सी बनकर तैयार हुई है। इसको हम मज़ीद थोड़ा सा अच्छा करने के लिए साइडों पे लगा देंगे, जैसे हम मलाई को लगाते हैं। और इसको हम तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए साइडों पे लगा देंगे। फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया था। अब इसको हम इस कंटेनर में निकाल लेंगे और इसको सेट होने के लिए रख देंगे। निकालने के बाद इसको हम स्पैचुला से दबा देंगे। मैंने कंटेनर में इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए रखा था रूम टेम्परेचर पे। ये काफ़ी सेट हो गई है। ऊपर से हम कटे हुए बादाम डाल देंगे। बादाम डालने के बाद इसको हम दबा देंगे इस कटोरी के साथ और अब इसको हम काट लेंगे। आप इसको किसी भी शेप में काट सकते हैं। ये हमारी देखें कितनी मज़ेदार सी mithai बनकर तैयार हुई है। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको भी खाने में बेहद पसंद आएगी। आप इस mithai को किसी भी इवेंट पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। कम टाइम में ये मज़ेदार सी mithai बनकर तैयार होती है। इसके हमने स्लाइस इस तरह से कर ली है। आप इस mithai को एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी रेसिपी। इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।